Hi friends, welcome to the channel Knowledge in General. मेरा नाम है अमित कश्यप और आपका स्वागत है दोस्तों मेरे इस चैनल पे, जहां पर दोस्तों इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूं कि दो लाइव सॉफ्टवेयर जो कि काफ़ी पॉपुलर हैं, जिसमें से नंबर वन है OBS and second one is StreamYard। ये इन दोनों के थ्रू आपने मुझे लाइव करते हुए देखा होगा, लेकिन दोस्तों कभी आपने क्वेश्चन किया है कि इन दोनों को मर्ज किया जा सकता है कि नहीं किया जा सकता। सो दोस्तों जैसा कि थंबनेल में मैंने मेंशन किया है, ये दोनों जो सॉफ्टवेयर हैं ये मर्ज किए जा सकते हैं और अपना लाइव आप अमेजिंग बना सकते हैं इससे। मैंने रिसेंट लाइव इसी से किया था, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप जाके देखना चाहें तो देख सकते हैं। सो दोस्तों यहाँ इस वाले Tutorial के अंदर हम क्या करेंगे कि OBS को जो है वो प्रोजेक्ट करेंगे एट Streamyards। इसमें देखा जाए तो दोनों ही जो सॉफ्टवेयर हम ज्वाइन कर रहे हैं, मेन हमारी स्ट्रीमिंग Streamyard से ही होगी। वो कैसे होगी आपको थोड़ी देर में ही समझ आ जाएगा। सो दोस्तों अपना Tutorial हम इमीडिएटली शुरू कर देते हैं ताकि कोई भी आपको टाइम वेस्ट ना हो। And before we go ahead, अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं, वीडियो पसंद आए वीडियो को देख लीजिए, पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और अगर ना पसंद आए तो कोई बात नहीं है, एक कमेंट छोड़ के चले जाइएगा। Possibly will try better next time. ठीक है दोस्तों। सो अब आगे बढ़ें तो आगे बढ़ने के लिए दोस्तों ये सबसे पहली चीज़ है OBS की। OBS जो आप ये इंटरफेस देख रहे हैं मेरे पीछे, पहले मैंने पूरा इंटरफेस सेट कर लिया। आप देखेंगे यहाँ पे मैंने जो सीन्स हैं पीछे अलग सीन क्रिएट्स कर लिए हुए हैं अलग अलग, डिपेंडिंग अपॉन मुझे जैसे जैसे लाइव में रिक्वायरमेंट आएगी। तो अभी हम ये वाला सीन एक देख लेते हैं, या सपोजिंगली ये रख लेते हैं। तो ये जो आप एक सीन मेरे पीछे देख रहे हैं ये ऑलरेडी क्रिएटेड है। अब सेकंड चीज़ हम करेंगे कि हम चलते हैं Streamyards पे। Streamyard पे जाने से पहले हमें OBS के अंदर सेटिंग क्या करनी है आप बहुत ध्यान से समझ लीजिएगा। मैं जो Tutorial का जो स्पीड है थोड़ा स्लो कर रहा हूँ ताकि आपको एक एक चीज़ समझ आ जाए। टू बी ऑनेस्ट एक बात आप फिर समझ लीजिए कि OBS के अंदर अगर आप देखेंगे मैंने कोई भी स्ट्रीमिंग स्टार्ट नहीं की है। OBS से हम स्ट्रीम का बटन भी नहीं दबाएंगे, ना ही रिकॉर्डिंग का बटन दबाएंगे। सो दोस्तों अब टूल्स का ऑप्शन पे क्लिक करेंगे हम, और टूल्स के ऑप्शन पे जाके वर्चुअल कैमरा जो आप देख रहे हैं इसको आप सिलेक्ट करेंगे। वर्चुअल कैमरा क्लिक करने के बाद इस तरह का एक विंडो ओपन होता है दोस्तों। तो इस विंडो में अगर आप देखेंगे, ये जो विंडो है इसमें टारगेट कैमरा एक ऑप्शन लिखा आ रहा है। आपको टारगेट कैमरा पे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये ड्रॉप डाउन मेन्यू में लिखा आ जाता है OBS camera 2 3 4, ये चार कैमरा शो हो रहे हैं। तो हम क्या करते हैं, कोई एक कैमरा सेलेक्ट करते हैं, OBS camera, इसको सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है स्टार्ट का, इसको स्टार्ट कर देंगे। इनफैक्ट इस विंडो को आप क्लोज कर सकते हैं। क्लोज का मीनिंग ये नहीं है कि ये स्टॉप होगी। अगर मैं आपको दिखाऊं यहाँ पे वापस वर्चुअल कैमरा में जाके तो ऑलरेडी रनिंग है, ये स्टॉप नहीं किया हमने, हमने यहाँ ऊपर से क्लोज कर दिया है। So it is still running. अब ये जो मैंने चीज़ की है इसको आप इस तरह समझ लीजिए कि हमने OBS camera जो सिलेक्ट कर लिया है, ये जो विंडो आप देख रहे हैं जो रेड कलर में मार्क्ड है ना, ये जो OBS की विंडो, ये एक कैमरा पिक्चर की तरह काम करेगी। अब वो उस कैमरे का नाम है कैमरा OBS जो हमने सिलेक्ट कर लिया है। अभी आपको ये जो मैं बात बोल रहा हूँ शायद समझ ना आ रही हो, नेक्स्ट स्टेप में आपको समझ आ जाएगी। नेक्स्ट स्टेप में दोस्तों हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे ओपन कर लेते हैं Streamyards, जो हमारी वेबसाइट है Streamyards वाला, जो जहाँ से लाइव करते हैं। इधर हम क्रिएट ब्रॉडकास्ट पे क्लिक कर देते हैं।
और क्रिएट ब्रॉडकास्ट में हम सपोजिंगली इस चैनल पे करते हैं। टाइटल यहाँ पे एक्स वाई जेड कुछ भी डाल लेते हैं, डिस्क्रिप्शन को ब्लैंक रख देते हैं, प्राइवेसी फॉर करंट पर्पसेज हम इसको अनलिस्टेड कर लेते हैं और क्रिएट ब्रॉडकास्ट पे क्लिक कर देते हैं। अब एक और यहाँ पे आप देखिएगा कि ये वाला चीज़ जो है प्रोसेस हो रहा है और सो एंटर ब्रॉडकास्ट करते ही आप देखेंगे ये मेरा जो लैपटॉप का जो कैमरा है वो शो कर रहा है वेब कैम। तो अब यहाँ पे कैम और माइक पे आपको सिलेक्ट करना है और यहाँ पे ऑप्शन आती है, अगर आप देखेंगे कैमरा की तो उसमें ऑप्शन में आपको देखेंगे OBS कैमरा मेंशन आ रहा है, आपको OBS कैमरा पे सिलेक्ट कर लेना है। सो जैसे ही आप इसको सिलेक्ट करेंगे बूम, ये वाला चीज़ यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। अगर आप मेरी बात को समझे हो तो हमने वो वर्चुअल कैमरा, हमने जो कंप्यूटराइज्ड कैमरा था जो वहाँ पे पिक्चर शो हो रही है वो यहाँ पर लेनी शुरू कर दी। अब इसको सिलेक्ट कर देने के बाद इसको हम क्लोज कर देते हैं और एंटर ब्रॉडकास्ट कर लेते हैं। अब देखिए एंटर ब्रॉडकास्ट करने पे आप नीचे देखिएगा यहाँ पे उस जगह पे वहाँ पे ऑलरेडी लिखा हुआ आ रहा है ये वाला चीज़ ऐड टू स्ट्रीम, हम इसको ऐड टू स्ट्रीम कर लेते हैं। अब आप देखिएगा कि हमारे OBS में जो फिगर जो चल रही थी, जिस जो हमने रेक्टेंगल में एक वो देखा था, जो हमारा पिक्चर जो हमने क्रिएट किया था वो यहाँ पर शो हो रहा है। एग्जाम्पल के तौर पर मैं OBS में आपको लेके चलूँ तो देखिएगा ये वाला चीज़ शो हो रहा है। अब बात आ जाती है कि यहाँ पर OBS में अगर मैं चेंज करता हूँ, सपोजिंगली मैंने ये सिलेक्ट कर लिया, तो अब वापस चलते हैं क्रोम पे और देखते हैं कि यहाँ पे क्या हो गया। ये देखिएगा यहाँ पे भी वही वाली पिक्चर शो होने लगी। ऐसे अगर मैं OBS में यहाँ पे इसको चेंज करके ये वाली, ये वाला दूसरा कोई विंडो कर दूँ तो ऑटोमेटिकली वो वहाँ पर भी चेंज हो जाएगी। सो इफ़ यू, अगर आप मेरी बात को समझ पा रहे हैं तो ये जो पर्टिकुलर एरिया है जो आप ऊपर देख रहे हैं, ये वाला area is acting as a camera for that particular application जो कि है स्ट्रीम यार्ड्स। सो यहाँ पे हम स्ट्रीम यार्ड पे देख सकते हैं। और ऐसी दोस्तों अगर आप किसी को कनेक्ट करेंगे अपने साथ तो ये पिक्चर ऐसी रहेगी, वो यहाँ पे हमारा जो कंसर्न पर्सन है वो यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगा। सो दोस्तों इस तरह से आप अपनी जो लाइव है वो यहाँ पे भी गो लाइव पे मैं क्लिक करूँ तो मैं लाइव हो जाऊँगा। तो इस तरह से आप अपना लाइव प्रोसीड कर सकते हैं। बेस्ट पार्ट इज़ इसके अंदर जो आप ये अपने जो OBS हमने देखा है, OBS के अंदर यहाँ पे मैंने कैमरा इसलिए नहीं यूज़ किया क्योंकि मैं ये वाला Tutorial बनाने के लिए कैमरा यूज़ कर रहा हूँ, अदरवाइज़ मैं कैमरे को यहाँ पे भी रख सकता था। और मैंने ये वाला चीज़ रखा भी था, अगर आप मेरा लास्ट लाइव देखेंगे जो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है उसमें मैंने इसको यूज़ करते हुए ये चीज़ बताई भी है। अगर आपने नहीं देखा तो आप वो वाला डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके देख लीजिए वो वाला लाइव। सो दोस्तों इस वाली जो Tutorial के लिए बस इतना ही। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन क्वेरी रेज होती है इससे रिलेटेड तो मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइएगा। और कोई एडिशनल Tutorial की अगर इसमें रिक्वायरमेंट हुई तो मैं ज़रूर बनाऊंगा। सो दोस्तों इस वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, हेल्पफुल लगी हो, तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। This is Amit Kashyap signing off and thanks for watching this video दोस्तों।